Hello everyone, welcome back to my channel आज हम डिसकस करने वाले हैं Class 2 Maths Worksheet तो वीडियो स्टाट करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूंगी अगर आप किसी भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो मेरे चैनल पर जाके सर्च करते हैं, तो आप प्ले लिस्ट में जाईएगा वहाँ पर classified किया गया है nursery वीडियो, LKG वीडियो, UKG Class 1st and Class 2 के लिए तो आप वहाँ जाकर के बहुत ही असानी से अपनी subject related वीडियो को सर्च कर सकते हैं तो जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हम डिसकस करने वाले है Maths Worksheet और Class हमारी है 2 तो चली देखते हैं, फर्स्ट कोशन क्या है हमारा Write the number names तो फर्स्ट है हमारा यहां पर 121, तो यहां पर numbers दिये गए हैं, और हमें बच्चों को बोलना है यहां पर number names को लिखने के लिए, तो यहां है 121, तो हमें बच्चों को यहां पर 100, O-N-E-1, H-U-N, D-R-E, D, 100, 170, D, 196, यहां पर है, match the numbers to their number names, तो यहां पर number names दिये गए हैं, जो हमने यहां पर लिखे थे, and then उसके बाद यहां पर numbers लिखे हैं, तो बच्चों को जब clarify हो जाता है numbers से number names, तो आप इस तरह की वक्षित जो है, वो बच्चों के साथ share कर सकते हैं, तो यहां पर आप देख रहे हैं, यहां पर लिखा है 571, तो आपको बच्चों को बोलना है, इसको search करने के लिए 571, तो इसको इसके साथ match करेंगे, 912, तो यहां पर इसको इसके साथ match करवाना है, 867, 233, 146, and last but not that is 331, 331, तो 331 है हमारा सबसे ऊपर, so next question we have, write the expanded form, यहां पर 1st question में है 132, तो इसे हमें expanded form में लिखना है, expanded form में हम कैसे लिखेंगे 132, तो बच्चों यह कैसे आया है, क्योंकि 1 जो है वो 100 की प्लेस पे है, इसलिए हमने यहां पर 100 लिखा है, 3 जो है वो हमारा 10s की प्लेस पे है, and 2 हमारा 1s की प्लेस पे है, तो यहां पर 2 आ गया, 199, 199, 164, तो यह हमने लिखा है expanded form में, next question we have, count backwards and write the previous 5 numbers, तो यहां पर हमें बच्चों को backward counting करवानी है, तो 1st question है हमारा 500, 500 से पहले आएगा, 499, 498, 497, 496, and 495, तो इस तरीके से आप backward counting बच्चों को बता सकते हैं, 789, 788, 787, 786, and 785, तो यह हमारी backward counting हो गई है, so next question we have, write the number after reading the place value of the digit, the number with 6 in the 100 place, 5 in the 10s place, and 7 in the 1s place, तो 6 हमारा जो है वो 100 की place पे है, तो 100 की place पे हमें लिखवाना है, 5 हमारा 10s की place पे है, तो यहां 5 आएगा, and 7 हमारा 1s की place पे है, तो हम 7 को 1s की place पे लिखेंगे, तो हमारा आंसर आगया, 657, next question same है, the number with 9 in the 100 place, 9 जो है वो 100 की place पे है, 4 in the 10s place, 10s की place पे 4 लगा देंगे, and 8 जो है वो 1s की place पे है, तो आंसर हमारा आगया, 948, next question we have, write the largest and the smallest number using the digit given below, तो यहां पे हमें एक digit दिया गया है, 428, पहले हमें इसको largest form में लिखना है, यानि कि जो सबसे बड़ा number है, उससे start हमें करना है, तो हमारा number बनेगा 842, 8 आएगा हमारा 100 की place पे, 4 आएगा हमारा 10s की place पे, and 2 आएगा हमारा 1s की place पे, अब सेम नमबर को हमें smallest number में लिखना है, तो smallest number में क्या आएगा बच्चों, 248, 2 हमारा 100 की place पे, 4 हमारा 10s की place पे, and 8 हमारा 1s की place पे आगया, next question 395, तो 395 में हमें largest form में लिखना है, 953, 953, and smallest form में लिखेंगे, तो लिखेंगे 359, आज मैंने आप लोगों के साथ, discuss किया है इसका वर्कशीट, so hopefully ये वीडियो आप लोगों के लिए helpful होगा, तो please वीडियो को like कीजगा, share कीजगा, और मेरे चैनल पे नए हैं, तो subscribe कीजगा, thank you,